हेलो फ्रेंड्स, अगर आपका ATM card HDFC bank का है और आप Online Transaction नहीं कर पा रहे हैं तो आप अपना Online Transaction के लिए कार्ड किस तरह से इनेबल करेंगे Net Banking के माध्यम से, वही आज आपको बताएंगे। सबसे पहले आप एचडीएफसी की वेबसाइट पर आएंगे, यहाँ देखेंगे मेनू लिखा हुआ है, इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ लॉगिन लिखा है, इस पर क्लिक कर देंगे। यहाँ लिखा होगा Net Banking, इस पर क्लिक करेंगे और नीचे आगे लॉगिन पर क्लिक कर देंगे। आप चाहें तो डायरेक्ट गूगल में टाइप करें HDFC net banking, वहाँ से भी ये पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ लिखा है continue to the new login page for net banking, इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर अपनी यूजर आईडी डालेंगे और कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। उसके बाद अगले पेज पर यहाँ पर अपना पासवर्ड डालेंगे। उसके बाद आपने जो अपना सिक्योरिटी पिक्चर लगा रखी होगी उस पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर जो कैप्चा कोड है वो यहाँ भरने के बाद लॉगिन पर क्लिक कर देंगे। इस तरह से आप अपनी Net Banking में सफलतापूर्वक लॉगिन हो जाएंगे। अब आपको बताएं किस तरह से अपना कार्ड activate करेंगे। यहाँ लिखा हुआ कार्ड, इस पर क्लिक करेंगे। लेफ्ट साइड में देखेंगे यहाँ पहला सेक्शन मिलेगा क्रेडिट कार्ड का, नीचे देखेंगे डेबिट कार्ड का, यही आपका ATM card होता है। यहाँ का होगा रिक्वेस्ट, इस पर आपको क्लिक करना है। रिक्वेस्ट में देखेंगे लिखा होगा सेट कार्ड कंट्रोल्स और यूजेज लिमिट्स, इस पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर सिलेक्ट अ कार्ड, अपना कार्ड सिलेक्ट कर लेंगे जो भी आपका इससे लिंक होगा और कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपकी लिमिट्स ओपन हो जाएंगी। नीचे स्क्रॉल करेंगे, यहाँ देखेंगे दो सेक्शन मिलेंगे, डेली डोमेस्टिक यूजेज लिमिट, इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर देख सकते हैं आपकी जो भी लिमिट सेट होगी वो होगी, यहाँ पर आ जाएगी। उसके बाद मर्चेंट आउटलेट जो भी है यहाँ पर देखेंगे ऑन है तो ऑन रहने दीजिएगा, अगर ऑफ है तो इसे ऑन पे क्लिक करके ऑन कर लेंगे। उसके बाद नीचे स्क्रॉल करेंगे, यहाँ देखेंगे अब आपको मिल जाएगा Online यूसेज। यही है जब आप अपने कार्ड को Online Transaction के लिए यूज करते हैं। अगर यहाँ पर ऑफ है तो आप क्या करेंगे, इसे ऑन पर क्लिक कर देंगे और अपना न्यू लिमिट आप भर सकते हैं कि आप अपना पर मंथ या पर ईयर कितना Online Transaction यूज करना चाहते हैं वो यहाँ पर अपना अमाउंट भर देंगे। इसकी मैक्सिमम लिमिट यहाँ पर शो करेगा साढ़े तीन लाख है, जो भी आपकी यहाँ पर शो करे आप अपने हिसाब से भर सकते हैं। उसके बाद अगला ऑप्शन मिलेगा contactless uses tap and pay. ये आपका कार्ड वाईफाई होगा, जिससे आप कहीं पेट्रोल पंप पे या कहीं भी जो पॉस मशीन होती है उस पर अगर पेमेंट करना चाहते हैं तो आपका वाईफाई के द्वारा बिना ओटीपी या पिन डाले हुए अपना पेमेंट भी कर सकते हैं। अगर वो फंक्शन यहाँ पर ऑन करना चाहते हैं वो ऑन कर सकते हैं, नहीं तो सिक्योरिटी पर्पज़ से ऑफ रखना चाहते हैं तो ऑफ भी रख सकते हैं, आप ही डिपेंड करता है। तो इस तरह से यहाँ पर आप देख सकते हैं Online यूजेस के लिए आपका कार्ड अब जो है ऑन पे क्लिक करने के बाद activate हो जाएगा। सबसे नीचे आएंगे, यहाँ पर लिखा हुआ है कंटिन्यू, इस पर क्लिक कर देंगे। अब यहाँ पर देखेंगे आपका शो कर जाएगा डोमेस्टिक यूजेज लिमिट्स में एटीएम डेली लिमिट यहाँ पर शो करेगा। ऑनलाइन डेली लिमिट आपने जो भरी होगी ऑनलाइन के लिए आपका कार्ड अब activate है। और मर्चेंट आउटलेट डेली लिमिट आपकी यहाँ पर लिखी हुई है। कॉन्टैक्टलेस फंक्शन अगर ऑन करेंगे तो यहाँ पर शो करेगा, अदरवाइज कोई प्रॉब्लम नहीं है। यही वैसे ही आप अगर चाहें तो इंटरनेशनल यूज भी शो यहाँ पर सेट कर सकते हैं अगर आप कोई भी इंटरनेशनल ट्रांजेक्शन करते हैं तो।
उसके बाद आप कंटिन्यू पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर अपना एटीएम पिन भरेंगे एटीएम कार्ड का। उसके बाद एटीएम कार्ड की यहाँ पर एक्सपायरी डेट भरेंगे और कंफर्म पर क्लिक करेंगे। यहाँ पर देख सकते हैं मैसेज आ जाएगा, thanks you new daily debit card uses limits will be saved. यहाँ पर आपके मोबाइल पर भी मैसेज मिल जाएगा और आपकी जो यहाँ पर लिमिट्स है वो शो कर देंगी। अब आपका जो डेबिट कार्ड है एच डी एफ सी का वो ऑनलाइन ट्रांजेक्शन के लिए रेडी है, आप ऑनलाइन ट्रांजेक्शन कर सकते हैं। तो ये थी प्रोसेस, आपको कैसे लगी हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। किसी को प्रॉब्लम आ रही है तो आप हमें कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो को लाइक कर दीजिए, Share कर दीजिए। अगर आप नए हैं हमारे चैनल पर तो चैनल को Subscribe भी कर लीजिएगा। वीडियो देखने के लिए थैंक यू.